अगर हम बात करें इंडिया में one of the top two wheeler manufacturers की, तो मुझे लगता है कि हीरो मोटोकॉर्प का नाम सबसे ऊपर आएगा और ये कंपनी जानी जाती है इंडिया में अपने कम्यूटर टू व्हीलर्स ऑफर करने के लिए, जहाँ पे आपको बाइक्स मिलती हैं और स्कूटर्स मिलते हैं। आज है हमारे साथ हीरो का नया destini one twenty five, जहां पे कंपनी ने मेजर चेंजेस करे हैं in terms of design, in terms of features, in terms of mechanical specs. तो आज हूं मैं गोवा में, इस स्कूटर को मैंने काफ़ी चला लिया है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हीरो का all new Destini one twenty five is worth buying और नॉट. तो चलिए हमें अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो हम ही अपना वीडियो शुरू करते हैं इस स्कूटर के डिज़ाइन, लुक्स और फीचर्स से। So compare to the older Destini, यहाँ पे कंपनी ने मेजर चेंजेस करे हैं। इस स्कूटर को और ज़्यादा इन्होंने स्टाइलिश बना दिया है और ज़्यादा डिफरेंट लुकिंग ये लगता है स्कूटर, और इसका डिज़ाइन ऐसा है कि वो टाइम के साथ लोगों को आकर्षित करेगा। तो यहाँ पे अगर मैं इसके डिज़ाइन की बात कर लूँ, इधर आपको L E D D R Ls मिलते हैं, एच शेप्ड में मिलते हैं, एल ई डी हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। नीचे मैं मूव करूं तो यहाँ पे आपको हेलोजन साइड ब्लिंकर्स मिलते हैं। इधर आपको कई सारे कलर शेड्स मिलते हैं। ये है इसका वाइट कलर शेड, जहाँ पे आपको कुछ रोज गोल्ड इंसर्ट्स मिल जाते हैं, just to give a premium look to this scooter. Company ने इधर एक मेटल मडगार्ड फ्रंट में डाल दिया है और इसके साइड पैनल्स भी अब मेटल के हैं, जिससे और स्टर्डी बॉडी देखने को मिलती है। बारह इंच के एलॉय व्हील्स मिलते हैं फ्रंट और रियर में। ये है इसका डिस्क ब्रेक वेरिएंट, एक इसका स्टील व्हील वेरिएंट भी आता है। यहाँ पे अगर मैं इसके फ्लोर बोर्ड की बात करूँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा स्पेस है, ठीक ठाक स्पेस है, आप अपने पैरों को आराम से रख सकते हैं। बट यहाँ पे अगर आपको कोई बैग रखना हो या कुछ और सामान रखना हो, छोटा मोटा सामान आ जाएगा, ज़्यादा बड़ा सामान इधर नहीं आ पाएगा। इधर आपको एक काफ़ी वाइड सीट मिलती है, आप देख सकते हैं दो पैसेंजर्स आराम से इस सीट पे बैठ सकते हैं और कंफर्टेबली कम्यूट कर सकते हैं। रियर में आपको एक ये बैकरेस्ट मिल जाता है, जो कि जो रियर पैसेंजर बैठा है उसे एक कंफर्टेबल राइड ऑफर करता है। इसके अगर मैं रियर प्रोफाइल की तरफ मूव करूं तो ऐसा रियर आपने और किसी स्कूटर का नहीं देखा होगा, जहां पे आपको ऊपर साइड ब्लिंकर्स मिलते हैं, नीचे आपको एल ई डी टेल लाइट मिलती है, एक इधर आपको सिंगल can exhaust मिलता है, साथ ही साथ उधर आपको एक सिल्वर कलर का गार्ड देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग कैप मिल जाती है देखने को। यहाँ पे अगर मैं इसका बूट खोलूँ तो वो आप यहीं से ऑपरेट कर सकते हैं। इवन इसका फ्यूल टैंक भी आप की फोब एरिया से ही ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर मैं स्पेस की बात करूँ तो इधर आपको काफ़ी डीप स्पेस मिल जाती है, आप अपना काफ़ी सारा सामान रख सकते हैं और इधर आपको destini की ब्रांडिंग मिल जाती है। साथ ही साथ इधर आपको एक बूट लाइट भी मिलती है, जो कि बहुत अच्छी है, क्योंकि अगर आप अंधेरे के टाइम में अपना सामान ढूंढ रहे हो तब आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इधर आपको एक स्टोरेज पॉकेट मिल जाती है, जहाँ पे आप अपना थोड़ा बहुत सामान रख सकते हैं। इवन ऊपर आपको यहाँ पे एक U S B phone charging port भी मिलता है, आप अपना फ़ोन चार्जिंग पे लगा के इधर ही रख सकते हैं।
मूव करूं अगर इसके स्विच गियर एरिया की तरफ तो यहाँ पे आपको बटन्स मिल जाते हैं पास लाइट के साइड ब्लिंक करके, और बहुत माइन्यूट सी चीज़ है कि इधर आपको स्टार्ट बटन जो है इल्यूमिनेटेड मिलता है कि आप अंधेरे के टाइम भी उसे ईजिली लोकेट कर लें। I three S technology इधर आपको मिल जाती है, हाई बीम लो बीम का बटन मिल जाता है। यहाँ पे अगर मैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करूँ, इधर आपको एक फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है और आपको यहाँ पे सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन इस स्कूटर के रिगार्डिंग इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑफर कर देगा। साथ ही साथ इधर मैं ओवरऑल क्वालिटी ऑफ मटेरियल की बात करूँ तो मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट्स यहाँ पे करी जा सकती हैं। इसके जो साइड मिरर्स हैं, उसके नीचे जो पैनल्स हैं, ये जो प्लास्टिक पैनल्स हैं, तो मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत क्वालिटी पे और काम किया जा सकता है। अदर देन that काफ़ी स्टर्डी है, मेटल बॉडी मिल जाती है, मेटल मडगार्ड मिल जाता है, अच्छे खासे इधर आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं और आपको इतनी बड़ी सीट मिलती है कि दो पैसेंजर कन्वीनियंटली इस पे राइड कर सकें। तो ये तो बात होगी दोस्तों इसके डिज़ाइन, लुक्स और फीचर्स की। अब हम मूव करते हैं इसके इंजन और परफॉर्मेंस की तरफ। तो यहाँ पे पहले हम बात करेंगे इस स्कूटर के इंजन स्पेक्स की। hero destini में आपको एक नया वन ट्वेंटी फाइव सी सी का एयर कूल्ड इंजन मिलता है जो लगभग नाइन बी एच पी का पावर बनाता है और ten point four N M का टॉर्क बनाता है। ये स्कूटर कंपनी क्लेम करती है, ऑफर करता है fifty nine K M P L का mileage in one full tank. Real world conditions में ऑब्वियसली ये चीज़ वेरी करेगी, बट ये एक छोटा सा इंजन है तो आपको लगभग ये पचास पचपन के करीब माइलेज दे देगा। इवन जब मुझे ये स्कूटर मिलेगा तो मैं इसका अच्छे से एक माइलेज टेस्ट करूंगा जब मुझे लंबे समय के लिए मिलेगा। यहाँ पे अभी मैं अगर इसके परफॉर्मेंस की बात कर लूँ तो परफॉर्मेंस वाइज इनिशियल एंड जो है वहाँ पे आपको इतना पावर नहीं मिलता, जो जितना भी आपको मेन जूस मिलता है वो मिलता है स्कूटर के मिड रेंज में, और उसके बाद टॉप एंड फिर से फ्लैट हो जाता है। और अगर इस स्कूटर पे दो पैसेंजर्स राइड कर रहे हैं and if you are gunning the throttle you will feel कि बीच बीच में आपको कहीं ना कहीं पावर ड्रॉप मिलता है। तो वो मुझे लगता है कि इसके इंजन पे अभी इसके परफॉर्मेंस पे और थोड़ा बहुत काम किया जा सकता है। मिड रेंज में आपको अच्छा खासा जूस मिलता है, आप इजीली स्कूटर से सेवेंटी, सेवेंटी फाइव, एटी तक क्रूज कर सकते हैं। इंजन वाइब्रेशंस हैं, ये नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा हैं, बट ये भी नहीं है कि बहुत कम है, एविडेंट फील होती हैं एट हाई स्पीड्स पे। आप सिटी कम्यूट्स के लिए स्कूटर को यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा है। मुझे नहीं लगता कि आप हाईवे ट्रैवल इससे करना चाहेंगे, और ऑब्वियसली एक ये वन ट्वेंटी फाइव सी सी का स्कूटर है तो सेंस बनता भी नहीं, बट सिटी यूज़ के लिए मुझे लगता है कि बहुत अच्छी आपको यहाँ परफॉर्मेंस मिलती है और परफॉर्मेंस के साथ साथ यहाँ पे आपको एक अच्छा माइलेज भी ये स्कूटर ऑफर करता है। इधर अगर मैं इसके राइडिंग पोस्चर की बात करूँ, आप देख सकते हैं एकदम स्ट्रेट राइडिंग पोस्चर है इसका। सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे स्कूटर की लगी वो है इसके ब्रेक्स। अच्छा खासा बाइट मिलता है, अंडर हार्ड ब्रेकिंग भी आप कॉन्फिडेंटली स्कूटर को रोक सकते हैं। और इधर आपको hero की आई बी एस टेक्नोलॉजी भी मिलती है जो कि हेल्प करती है कि आपका tyre under hard braking skid ना करे और इजीली स्टॉप हो जाए। यहाँ पे अगर मैं बात कर लूँ इस स्कूटर के पावर टू वेट रेशो की, तो वो बहुत अच्छे से हीरो ने मैनेज किया है। यहाँ पे पहली चीज़, आपको ये स्कूटर काफ़ी बैलेंस्ड फील होता है। आप इससे हाई स्पीड्स पे कॉर्नरिंग भी बहुत कॉन्फिडेंटली कर सकते हैं। इसके व्हील्स जो हैं वो आपको कॉन्फिडेंस ऑफर करते हैं। सस्पेंशन की बात कर लूँ, टेलीस्कोपिक फोर्क्स फ्रंट में मिलते हैं, रियर में आपको एक मोनोशॉक मिलता है। मोनोशॉक इसका स्टिफ है, पॉट होल्स वगैरह पे काफ़ी स्टिफ महसूस होता है, जर्की महसूस होता है। जो इसका फ्रंट टेलीस्कोपिक फोर्क्स हैं वो सॉफ्ट हैं, वो कुछ नहीं है, तो आप इजीली पॉट होल्स को काउंटर कर सकते हैं। इसके स्टिफ मोनोशॉक का एक फ़ायदा है कि अगर आप हाई स्पीड कॉर्नरिंग कर रहे हैं तो वो चीज़ आप बहुत कॉन्फिडेंटली कर सकते हैं। इधर आपको बारह इंच के व्हील्स मिलते हैं फ्रंट और रियर में, जो कि अच्छा खासा ग्रिप प्रोवाइड करते हैं और मेक श्योर करते हैं कि आप किसी भी सरफेस पे ग्रिप लूज ना करें। मैंने इसे वेट सरफेसेस पे चलाया, नॉर्मल रोड्स पे चलाया, टारमैक पे चलाया, थोड़ा अनइवन पे भी चलाया, तो मुझे इतना कोई इशू नहीं आया स्कूटर से in terms of tyre grip. अगर मुझे ओवरऑल अपने इस बाइट को कंक्लूड करना हो तो मुझे लगता है कि इस स्कूटर के इंजन के रिफाइनमेंट्स लेवल पे और साथ ही साथ इसका जो इनिशियल एंड है उसमें थोड़ी सी और पावर मिलनी चाहिए। अभी आपको बस मिड रेंज में पावर मिलती है और बीच बीच में हल्का सा पावर ड्रॉप इशू आता है। मुझे लगता है कि हीरो को ज़रूर उस पर थोड़ा बहुत और काम करना चाहिए। साथ ही साथ इस स्कूटर के अंदर आपको हीरो की I three S technology भी मिलती है, which is a simple start stop feature, और उसे आप एक बटन के थ्रू ऑन या ऑफ भी अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से कर सकते हैं। तो वो बहुत अच्छी चीज़ है, आपको एक अच्छा माइलेज मिलेगा अगर आप उस फीचर को यूज़ करेंगे। तो दोस्तों ये तो बात हो गई स्कूटर के राइड, हैंडलिंग, परफॉर्मेंस की। अब हम मूव करते हैं अपने वर्डिक्ट की तरफ। So coming to a verdict, यहाँ पे हीरो ने अभी तक इस स्कूटर का प्राइस रिवील नहीं किया है, जो कि आने वाले कुछ दिनों में आपको पता चल ही जाएगा। बट यहाँ पे अगर मुझे अपने इस ड्राइव एक्सपीरियंस को कंक्लूड करना हो तो मुझे ये लगता है कि ये काफ़ी केपेबल स्कूटर है, और अगर एज अ मिडल मैन मुझे कम्यूटर स्कूटर लेना है तो उसके लिए बहुत अच्छा पैकेज है ये। इधर आपको बेसिक फीचर्स मिलते हैं, यहाँ पे आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है, I three S technology मिलती है, इधर आपको आई बी एस मिलता है, इधर आपको U S B phone charging port मिलता है। तो ये वो सारे फीचर्स हैं जो कि एक राइडर के यूज़ में आएंगे ही आएंगे और उन्हें और ज़्यादा कन्वीनियंस प्रोवाइड करेंगे। In terms of look, I would say that this is a quirky looking scooter. इधर आपको कई सारे कलर ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको दो वेरिएंट्स मिलते हैं, we x, Z x, और साथ ही साथ आपको जेड एक्स का एक और अलग वेरिएंट मिलता है जेड एक्स प्लस, जिधर आपको इसके ब्रेक्स में डिफरेंस मिलेगा, ड्रम और डिस्क ब्रेक्स इधर आपको देखने को मिल जाते हैं। अदर देन that मुझे लगता है कि ये स्कूटर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर कोई इंडिविजुअल इसे अपनी एवरीडे कम्यूट्स के लिए लेना चाह रहा है तो उसके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। और भी अगर आप स्कूटर को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, you can go to your nearest Hero dealership and experience it. बाकी आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं अपने views about the new Hero Destini one twenty five. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, इस वीडियो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें हमारा नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel A B P Live Premium.